आज की दुनिया में हर कोई चाहता है कि उसे जिन्दगी में जन्द से जन्द पैसा मिल जाए और वो अमीर बन जाए जिससे कि वो अपने सारी ख्वाइशों को पुड़ा कर सके योतिशास्तर में कुल 12 राश्य बताई गई है और हर राश्य में ऐसी बाते होती है जो उन्हें सबसे अलक बनाती हैं हर किसी की इच्छा अमीर बनने की होती है इसलिए वो तरह तरह के उपाय भी करते हैं जिनसे की वो अमीर बन जाए और उनके जीवन में खुछषियों की बाहर आ जाए अज हम आपको आजिसे ही कुछ कुछ राश्यों के बारे में बात करने वाले हैं जिनके किस्मत आने वारे ठीक 11 दिनों में परतने वाली है और 11 दिन के बाद इन्हें वो हर खुशिया मिलने वाली है जिसके वो हकदार हैं इन्हें राश्यों को अपनी कड़ी मेहनत का फ़ल कुछी दिनों में मिल जाएगा अब इन्हें अमीर बनने से कोई नहीं रोग सकता है। कुछी दिनों में आपको वो सारे एशो अराम मिलने वाले हैं, जिसकी अब तक आपने सिर्फ करपना की थी। दरसल आपको बता दे कि 11 दिन के बाद कुछ ग्रह अपने अस्थान को बदल रहे हैं। और ग्रहों के अस्थान बदलने का फाइदा मुख्य रूप से इन तीन राशियों को होने वाला है। तो कौन सी हैं वो तीन भागिशारी राशियां। चलिए आपको बताते हैं। पहला मेश राशी। आज से ठीक 11 दिन के बाद मेश राशी के जात्कों की किस्मत पलखने वाली है। और इस राशी के जात्कों के जीवन में किसी ऐसे प्रतिश्चित ब्यक्ति का आगमन होने वाला है। जिनकी वज़़से उनका मुनाफा दोगूना हो जाएगा। नौकरी तलाश कर रहे लोगों को किसी प्रतिश्चित कमपनी से बहुत अच्छा आउपर मिलने वाला है। और 11 दिन के बाद आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत होनी शुरू हो जाएगी। कोई महेंदी चीज आप घर भी ला सकते हैं। आप जो भी कारे शुरू करेंगे उसमें आपको सफंता मिलेगी। अपनी सेहत का ख्याल रखें और आप अपने पार्टनर या फिर दोस्तों के साथ कहीं घूमने भी जा सकते हैं। 11 दिन के बाद आपको भारी धंगाब होने की सम्झावना बन रही है। दूसरा सिंगराशी सिंगराशी वालों के किस्मत ठीक 11 दिन के बाद पूरी तरह से पराट जाएगी और काम की वज़ा से थोड़ी भागा दवड़ी भी करने पर सकती है। लेकिन इस भागा दवड़ी से आपको बहुत बड़ा लाव मिलने वाला है। अगर आपका कोई सरकारी काम रुपा हुआ है तो वो कुछी दिनों में पूरा हो जाएगा। आप जन्द ही खुद के घर में प्रवेश कर सकते हैं। नए लोगों से मिलना या साहकर्मियों का सुझाव आपके लिए महत्वपुम नसाबित हो सकता है। उनके सुझाव को नजर अंदालता करें। परिवार में आपके जिम्मेदारियां बढ़ेंगी जिसे आप बखो भी निभा पाएंगे। मुश्किल की घड़ी आने पर पार्टनर का भी पूरा सायोग मिलेगा। जिससे आपका प्यार और भी बढ़ेगा। अठका हुआ पैसा वापस मिलने वाला है। और एक ग्यारा दिन के बाद आप करोंकती बन सकते हैं। तीसरा तुला राशी एक ग्यारा दिन के बाद तुला राशी वालों के लिए शुम्शनयोग बंधा है। पहले के अठके हुए कारियों में आपको सफ़ता हासी होगी। स्वास्त आपका अच्छा रहेगा। लेकिन पेट से संबंदित कुछ परिशानियों का सामना करना पर सकता है। वही कुछ दिनों में विदेश यात्रा पर भी आपको जाना कर सकता है। और परिवार में चल दही कलेश खत्म हो जाएंगे। आज से ठीट एक ग्यारा दिन के बाद आपको कोई बड़ी खुश्खवरी मिलने वाली है। भगवान भोले नात्री तिर्पा से आप करुणपती बनने की आपकी संभावना भी बन नहीं है। और किस्मत का भी आपको पूरा साथ मिलेगा। जो भी काम आप शुरू करेंगे उसमें आपको सफ़गता मिलेगी। बिजने शुरू करने का ये अच्छा समय है। नहीं नहीं इस प्रिच्छों से वित्राइट रिपोस्ट